हेलो एवरीवन, sharde_mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम B.Sc 3rd Year की physics फर्स्ट के Importantquestions कर रहे थे, उसका फोर्थ क्वेश्चन देखेंगे। अगर आपने, अ, थर्ड पीछे के तीनों क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आप आई टैब पर जाके देख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा सपोर्ट करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाती रहूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्वेश्चन क्या है देखिए, क्वेश्चन है हमारा, आइंस्टीन की विधि से लारेंज रूपांतरण स्थापित कीजिए। ये मोस्ट मोस्ट Importantquestion है, आप इसे जरूर तैयार कर लें क्योंकि एग्जाम में आ सकता है। कैसे हम आइंस्टीन की जो आपेक्षिकता सिद्धांत है उसकी सहायता से लारेंज रूपांतरण स्थापित कर सकते हैं, तो वही देखना है आपको इस क्वेश्चन में। तो एकदम अच्छे से एक एक पॉइंट समझते हुए चलिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे लारेंज रूपांतरण होता क्या है, लारेंज रूपांतरण समीकरण किसे कहते हैं। तो एक दूसरे के सापेक्ष नियत आपेक्षिकीय वेग से गति कर रहे दो निर्देश फ्रेमों में किसी बिंदु की स्थिति तथा समय निर्देशांकों को संबंधित करने वाले समीकरण को लारेंज रूपांतरण समीकरण कहते हैं। यानी कि हमारे पास, आ, दो निर्देश फ्रेम हैं जो एक दूसरे के साथ आपेक्षिकी वेग से गति कर रहे हैं, तो उसमें किसी बिंदु की स्थिति तथा समय निर्देशांकों को संबंधित करने वाले समीकरण को क्या कहते हैं हम, लारेंज रूपांतरण समीकरण कहते हैं। इस समीकरण को सबसे पहले किसने देखा था, जो डच वैज्ञानिक एच लारेंज ने ज्ञात किया था, इसीलिए इसे, आ, लारेंज रूपांतरण समीकरण का भी नाम दिया गया है। तो आइंस्टीन ने लारेंज रूपांतरण को निम्नलिखित सरल विधि से ज्ञात किया। किस तरीके से ज्ञात किया? माना कि एस तथा एस डैश दो जड़त्वीय निर्देश फ्रेम हैं। हमारे पास दो जड़त्वीय निर्देश फ्रेम हैं, क्या है, एक एस है और दूसरा हमारा क्या है, एस डैश है। देखिए अभी आपको ये भी दिखाऊंगी। तो ये हमारा एस है और ये क्या है, एस डैश है। ठीक है, ये हमारे दो जड़त्वीय निर्देश फ्रेम हैं। Frame S dash frame S के सापेक्ष स्थिर वेग v से x दिशा में गति कर रहा है। तो जो फ्रेम एस है, जो फ्रेम हमारा कौन सा है, एस डैश है, वो फ्रेम एस के सापेक्ष स्थिर वेग v से x दिशा में गति कर रहा है। तो जो हमारा एस डैश है वो x के सापेक्ष v वेग से गति कर रहा है x की दिशा में। ठीक है, फिर माना कि दोनों फ्रेमों में नापा गया समय क्रमशः टी व टी डैश है, यानी कि हमने दोनों फ्रेमों में जो समय नापा है, एक में तो टी है, एस फ्रेम में समय टी है और एस डैश में समय टी डैश है। प्रारंभ में समय T equal T dash equal zero है, दोनों में ही, दोनों जो हमारे जड़त्वीय फ्रेम हैं दोनों में ही प्रारंभ में क्या समय क्या है हमारा ज़ीरो है, पर दोनों फ्रेमों में मूल बिंदु ओ तथा ओ डैश पर संपाती हैं और टी और टी डैश ज़ीरो वो हमारे ओ और ओ डैश मूल बिंदु पर क्या है, संपाती हैं। अब आगे देखते हैं, माना कि एक फ्रेम एस के मूल बिंदु ओ पर एक प्रकाश स्रोत रखा गया है, तो एस के एक मूल बिंदु पर ओ पर क्या रखा गया है, एक प्रकाश बिंदु रखा गया है, जिससे समय टी इक्वल ज़ीरो पर प्रकाश का एक तरंगाग्र निकलता है। जब तरंगाग्र बिंदु पी पर पहुंचता है, देखिए पहले यहाँ पर ये एस और एस डैश हमारे आ, क्या है, जड़त्वीय फ्रेम है, तो इस ओ पर एक हमारा एक प्रकाश स्रोत रखा गया है और ये जब तरंगाग्र हमारे पी पर पहुंचता है तो क्या होता है, पहुंचता है, ये पी पर हमारा पहुंच जाता है। माना कि ओ तथा ओ डैश पर स्थित प्रेक्षकों द्वारा प्रेक्षित स्थितियां तथा समय क्रमशः एक्स वाई जेड टी तथा X dash Y dash Z dash T dash हैं। तो यहाँ से ओ और ओ डैश पर जो हमारे प्रेक्षक खड़े हैं उनके द्वारा जो प्रेक्षित स्थितियां हैं इस पी पॉइंट की वो क्या है, ओ के द्वारा तो एक्स वाई जेड टी है और समय टी है, और जो एक्स एस डैश फ्रेम है उसके द्वारा X dash comma Y dash comma Z dash comma T dash है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब आगे क्या है, आपेक्षिकता के सिद्धांत के अनुसार दोनों फ्रेमों में प्रकाश की चाल समान होगी। हमारा आपेक्षिकता का सिद्धांत क्या कहता है, जो दूसरा नियम है कि दोनों ही फ्रेम जो हैं उनमें प्रकाश की चाल क्या होगी, समान होगी। यदि प्रकाश की चाल सी है, हमने मान लिया दोनों फ्रेमों में प्रकाश की चाल कितनी है, सी है, तो फ्रेम एस में प्रकाश द्वारा बिंदु पी तक पहुंचने में लिया गया समय, तो एस में प्रकाश द्वारा बिंदु पी तक पहुंचने में कितना समय लगेगा, T equal O P upon C. ठीक है, सी प्रकाश का वेग है, ओ पी हमारी दूरी है, ओ पी कितना हो जाएगा, X square plus Y square plus Z square का हाफ। तो अब क्या करेंगे, सी और टी का मल्टीप्लाई कर देंगे, C T equal X square plus Y square plus Z square half, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, तो ये हो जाएगा C square T square equal X square plus Y square plus Z square. फिर हम क्या करेंगे, सी स्क्वायर टी स्क्वायर को इस साइड ले जाएंगे, X square plus Y square plus Z square minus C square T square equal हमने कितना मान लिया, ये जीरो, ये हमारा मान नहीं लिया, ये जीरो हो ही जाएगा अपने आप ही जब इसको इस टर्म को हम यहाँ ले जाएंगे तो।
अब अभी हमने बात की रही है फ्रेम एस की, अब हम देख लेते हैं एस डैश में कितना समय लेगा पी तक पहुंचने में प्रकाश। तो एस डैश में प्रकाश द्वारा बिंदु पी तक पहुंचने में लिया गया समय टी इक्वल क्या हो जाएगा यहाँ पर O dash P upon C. तो यहाँ पर आ, क्या होंगे ये एक्स डैश स्क्वायर, वहाँ पर हमने लिया था x square plus y square plus z square, यहाँ हम लेंगे x dash square plus y dash square plus z dash square upon c. इस पर इसकी पावर कितनी है, ये हाफ है। अब सी और टी का मल्टीप्लाई कर देंगे, हो जाएगा हमारा c square t square equal x dash square plus y dash square plus z dash square. अब इस सी स्क्वायर टी स्क्वायर को साइड ले जाएंगे तो x dash square plus y dash square plus z dash square minus c square t square equal zero. ये हमने फर्स्ट equation माना था, इसे हम सेकंड equation मान लेंगे। अब क्या करेंगे, अब क्या हो जाएगा हमारा, देखिए समीकरण एक व दो निर्दिष्ट फ्रेमों एस व एस डैश में एक ही गोलीय तरंगाग्र के समीकरण है, तो ये दोनों ही हमारे आपस में इक्वल हो जाएंगे। तो x square plus y square plus z square minus c square t square equal x dash square plus y dash square plus z dash square minus c square t dash का स्क्वायर, ये हमारा दोनों ही जीरो के इक्वल आ गए। एक्स तथा एक्स डैश अक्षें सदैव एक ही सरल रेखा में अनुदिश हैं, तो क्या हो जाएगा, एक दूसरे के जब अनुदिश हैं तो y इक्वल वाई डैश होगा और z equal z dash होगा। ये वैल्यू जब हम यहाँ पर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, x square plus y square plus z square minus c square t square, और यहाँ पर इस equation में हमें रखनी है ये y इक्वल वाई डैश और z equal z dash, इसमें जब वैल्यू पुट करेंगे तो क्या होगा हमारा ये, यहाँ पर हमने वाई डैश स्क्वायर की जगह क्या रख दिया वाई स्क्वायर, और यहाँ पर क्या रख दिया जेड डैश स्क्वायर की जगह जेड स्क्वायर। तो वाई स्क्वायर से ये वाई स्क्वायर कट हो जाएगा, ये जेड स्क्वायर से ये जेड स्क्वायर हमारा कट हो जाएगा। यहाँ पर हमारा बचेगा x square minus c square t square equal x dash square minus c square t dash square equal zero. ठीक है, यहाँ तक आपका क्लियर हुआ। अब देखिए हमें पता ही है कि जो एस डैश फ्रेम है वो एस के सापेक्ष वी वेग से एक्स दिशा में गति कर रही है। तो जो समय टी पर फ्रेम एस में जो इस पॉइंट पर देखिए समय टी पर जो फ्रेम एस है उसमें जो प्रेक्षक ओ है, यहाँ पर जो ओ है उसकी ओ डैश की स्थिति हमारी कितनी हो जाएगी, ओ के सापेक्ष ओ डैश की स्थिति जो है वो हो जाएगी हमारी एक्स इक्वल वी टी।
ठीक है। और जब ये यहाँ से वी टी को इस साइड ले जाएंगे तो x minus V T equal zero भी आप इससे लिख सकते हैं। और जो हमारी एस डैश में और इसमें ओ डैश की स्थिति है वो क्या है, एक्स डैश इक्वल जीरो है। तो पी बिंदु के लिए हमारे क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा ये X dash equal gamma X minus V T. ये हमने थर्ड equation मान ली है, ये पी बिंदु के लिए हो गया है हमारा, ठीक है। अभी देखिए हमने ओ डैश के सापेक्ष किसकी ली, ओ के सापेक्ष हमने किसकी ली थी, ओ डैश की ली थी जो गति थी। अब हम क्या लेंगे, अब हम आ, ओ के सापेक्ष, ओ डैश के सापेक्ष ओ की लेंगे। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, एक्स डैश इक्वल हो जाएगा वी टी डैश। तो या फिर हम X dash minus V T dash equal zero, और क्या लिख सकते हैं इसे, अब यहाँ पर ये जब एक्स डैश लेंगे तो यहाँ पर ये नेगेटिव का साइन आ जाएगा, इस वाले में इसके लिए वी वेग क्या होगा, नेगेटिव में होगा, तो इधर जाके प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अब जब हम इसी लाइन को जब पीछे लिखेंगे तो x की जगह एक्स डैश की जगह x लिखेंगे और यहाँ पर जो v है इसको पॉजिटिव कर देंगे। देखिए तो ये हो जाएगा हमारा x equal gamma dash bracket में x dash plus V T dash, इसको हम फोर्थ equation मान लेंगे और जो पीछे वाला एक्स डैश का जो फॉर्मूला है उसे हम थर्ड equation मान लेंगे। जहां गामा तथा गामा डैश दो नियतांक हैं जो क्रमशः एक्स व टी तथा एक्स डैश व टी डैश पर निर्भर नहीं करते हैं। जो गामा और गामा डैश हैं वो एक्स और टी और एक्स डैश व टी डैश पर निर्भर हमारे नहीं करते हैं। तो समीकरण तीन से एक्स डैश का मान समीकरण चार में रखने पर, जो एक्स डैश का मान पीछे निकल कर आया क्या था हमारा, एक्स डैश इक्वल था हमारा gamma X minus V T. तो इसका मान हम किस में रख देंगे, इस वैल्यू में रख देंगे एक्स डैश की जगह। तो x equal gamma dash, X dash equal कितना है gamma X minus V T plus ये हो जाएगा वी टी डैश। अब हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो x equal gamma gamma dash X minus V T plus इसका अंदर मल्टीप्लाई करेंगे हो जाएगा V gamma dash T dash. अब x equal इसका भी अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे gamma gamma dash X minus gamma gamma dash V T plus V gamma dash T dash, ठीक है। अब हम क्या कर लेते हैं, इसको इस साइड ले आते हैं, ये हो जाएगा V gamma dash T dash equal X minus gamma gamma dash X plus gamma gamma dash V T. अब यहाँ से हम टी डैश की वैल्यू निकालेंगे तो ये अपॉन में चला जाएगा, T dash equal X upon V गामा डैश माइनस ये कट जाएगा, यहाँ बचेगा gamma x upon v plus यहाँ से ये we gamma dash cut जाएगा तो यहाँ पर बचेगा गामा टी, ठीक है। अब टी डैश इस पूरे में से हम गामा कॉमन निकाल लेंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा हमारा टी, और इधर हमारा बचेगा गामा निकालने पर माइनस एक्स अपॉन we, और इधर हमारा गामा था नहीं निकालेंगे तो यहाँ अपॉन में गामा हो जाएगा तो plus x upon v gamma dash gamma. अब टी डैश की वैल्यू क्या आ गई, गामा टी माइनस इस पूरे में से, इस वाली टर्म में से एक्स अपॉन we common निकाल लिया है माइनस एक्स अपॉन we, तो यहाँ बचेगा one minus one upon gamma gamma dash. ये हमारी कौन सी equation हो गई, फिफ्थ equation. अब गामा डैश तथा टी डैश का मान रखने पर ये जो हमारे गामा जो एक्स डैश था और टी डैश है, ये हमारा जो टी डैश निकल कर आया है और जो हमारी थर्ड equation थी एक्स डैश, उसका मान हम किसमें रखेंगे, इस वाली equation में रखेंगे। देखिए इस वाली equation में हम रख देंगे, तो अब वैल्यू रखते हैं जो हमारी एक्स डैश की है और टी डैश की वैल्यू हम इसमें रख देते हैं। तो वैल्यू रखेंगे इस वाली में तो क्या हो जाएगा, x square minus c square t square equal x dash की क्या वैल्यू थी हमारी, x dash equal gamma x minus v t. तो जब इसका स्क्वायर करेंगे तो gamma square x minus v t का होल स्क्वायर माइनस ये सी स्क्वायर और टी डैश स्क्वायर की वैल्यू ये थी, इसका स्क्वायर कर देंगे तो गामा स्क्वायर और इसका हो जाएगा t minus x upon v one minus one upon gamma gamma dash का होल स्क्वायर। अब क्या होगा आगे, x square minus c square t square equal gamma square, इसका फॉर्मूला खोल लेंगे, x square plus v square t square minus two x v t minus c square gamma square, और इसका भी फॉर्मूला खोल लेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा तो ये t square plus b square होता है तो इसका स्क्वायर करेंगे x square upon v square one minus one upon gamma gamma dash का square minus two a b, तो टू और हमारा ए कितना है टी और बी की वैल्यू है x upon v one minus one upon gamma gamma dash. अब क्या करेंगे, अब हम टी स्क्वायर के गुणांकों को बराबर कर देंगे, तो यहाँ पर टी स्क्वायर का कॉफिशिएंट कितना है माइनस सी स्क्वायर, और इधर टी स्क्वायर का कॉफिशिएंट है हमारा, देखिए एक तो ये हो गया गामा we square और एक यहाँ पर हो गया c minus c square gamma square, तो ये हो गया gamma square v square minus c square gamma square. तो minus c square equal gamma square common ले लेंगे, ये हो जाएगा हमारा v square minus c square comma. अब हमने क्या किया है, इसमें से भी माइनस कॉमन ले लिया है तो ये हो जाएगा c square equal gamma square c square minus v square. Gamma square की वैल्यू कितनी हो जाएगी, c square upon c square minus v square. इसको हम सिक्स equation मान लेंगे।
अभी टी स्क्वायर के कॉफिशिएंट इक्वल किए थे, अब हम टू एक्स टी के गुणांकों के जब बराबर करेंगे तो इस साइड बचेगा, इस साइड तो कुछ था नहीं टू एक्स टी का, तो यहाँ बचेगा ज़ीरो और इस साइड हमारा बचेगा minus gamma square v plus gamma square c square upon v one minus one upon gamma gamma dash. ठीक है, अब इसको इस साइड ले जाएंगे तो ये हो जाएगा gamma square c square upon v one minus one upon gamma gamma dash equal gamma square v. अब हमारा ये गामा स्क्वायर से गामा स्क्वायर कट हो जाएगा, इधर बचेगा one minus one upon gamma gamma dash equal v, इस दोनों का multiply v square upon c square comma one upon gamma gamma dash, इसको इस साइड ले आएंगे तो one minus v square upon c square हो जाएगा। अब जब गामा गामा डैश की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी वन अपॉन, इसको हम उल्टा करके लिख देंगे, उल्टा दोनों तरफ से तो इन्वर्स करके, तो one minus one upon v square upon c square, इसको हम सेवन्थ equation मान लेंगे। तो जो समीकरण सात में समीकरण छः से गामा का मान रखने पर, गामा का मान अभी जस्ट हमने निकाला है गामा स्क्वायर, तो वहां से जब गामा का मान रख देंगे इस वाली equation में तो गामा का मान कितना है हमारा one upon root one minus v square c square, ये है हमारा gamma dash equal one upon one minus v square c square. तो गामा डैश की वैल्यू क्या निकल आएगी हमारी, इसको जब इस साइड ले जाएंगे तो ये हमारा कट होके कितना हो जाएगा, देखिए इस साइड हम ले जाएंगे gamma dash equal root one minus v square upon c square, ये हो जाएगा one minus v square upon c square. तो ये कितनी बार कट जाएगा, रूट बार, तो one upon root one minus v square upon c square. अब ये जो हमारे गामा और गामा डैश के मान हैं इसको हम किस समीकरण में रख देंगे, समीकरण पाँच में। तो जब समीकरण पाँच में रखेंगे तो टी डैश इक्वल हमारा समीकरण पाँच था, उसमें वैल्यू रखने के बाद हमारी वैल्यू कितनी आ जाएगी, one upon root one minus v square upon c square, bracket में t minus x upon v, यहाँ पर ब्रैकेट में था हमारा समीकरण पाँच में one minus x upon v one minus one upon gamma gamma dash. तो one minus one upon gamma gamma dash की वैल्यू हमारी कितनी थी, v square upon c square, तो ये हो गया one upon x v into v square upon c square, cut के ये कितना आ जाएगा t dash equal one upon root one minus v square upon c square t minus, इसको जब हम काटेंगे वी से एक बार we minus के x v upon c square हो जाएगा। ये हमारी किसकी वैल्यू निकल आई, टी डैश की। अतः जो lorentz समीकरण हो जाएंगे वो क्या होंगे, हम सभी की जो वैल्यू निकल कर आई हमारी x dash y dash z dash और टी, T dash, वो सभी लिख देंगे। तो एक्स डैश इक्वल क्या था हमारा, gamma x minus V T equal gamma की वैल्यू रखेंगे तो x minus V T upon gamma one minus root one minus V square upon C square, y dash equal y माना था, जेड डैश इक्वल जेड माना था। टी डैश इक्वल कितना आ गया था हमारा बी निकल कर gamma T minus V x upon C square, तो गामा की वैल्यू रख दी हमने T minus V x upon C square root one minus V square upon C square. अब ये तो हमारी बात हुई Lorentz समीकरण की। अगर अब हमसे पूछ लिया जाता है व्युत्क्रम Lorentz समीकरण, तो वो क्या होते हैं हमारे, यदि frame S frame S dash के सापेक्ष स्थिर वेग v से ऋणात्मक x दिशा में गति कर रहा है तो लारेंज रूपांतरण समीकरण को व्युत्पन्न व्युत्क्रम व्युत्क्रम Lorentz समीकरण में व्युत्क्रम Lorentz समीकरण कहते हैं। ठीक है, अगर किस दिशा में गति कर रहा है, ऋणात्मक एक्स दिशा में गति कर रहा है तो। और व्युत्क्रम Lorentz समीकरण में क्या होता है, हम v के स्थान पर माइनस we रख देते हैं। ठीक है, तो x इक्वल गामा x, ये तो हमारा था ही formula, x equal gamma x dash plus v T dash equal कितना हो जाएगा, x dash plus V T dash upon gamma की वैल्यू रख देंगे। गामा की वैल्यू थी one upon root one minus V square upon C square, y equal y dash है, एक्स इक्वल एक्स डैश है, और टी की जो वैल्यू है वो है हमारी गामा टी डैश प्लस अब वी की जगह माइनस वी रख देंगे तो ये हो जाएगा v x dash upon C square. अब वैल्यू रख देंगे यहाँ पर T dash plus V x dash upon C square, gamma की value one upon root one minus V square upon C square. ठीक है, यहाँ पर तो जब v की जगह माइनस वी रखेंगे तो स्क्वायर करेंगे तो सेम ही हो जाएगा। तो ये हमारे व्युत्क्रम Lorentz समीकरण निकल कर आ गए हैं और ये हमारे Lorentz समीकरण थे। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। I hope आप सभी को ये एकदम अच्छे से समझ में आया हो। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छा लगा है, वीडियो थोड़ी भी आपके लिए हेल्पफुल है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरा सपोर्ट करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाती रहूँ। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को भी लाइक करें। Thanks for watching.